हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल। तो दोस्तों बात करूंगा vikas multicorp limited share की लेटेस्ट न्यूज़ और बात करेंगे vikas multicorp हमने लास्ट टाइम क्या बोला था, अब स्टॉक में क्या चल रहा है और आपको फ्यूचर में स्टॉक में क्या करना चाहिए, क्योंकि इस पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर आपकी बहुत डिमांड रहती है। तो हमने सोचा चलो एक वीडियो बना के आपके साथ अपडेट कर देता हूँ और कुछ लोगों को रिप्लाई भी करना था, तो डेफिनेटली रिप्लाई के माध्यम से अपडेट कर दूंगा कि स्टॉक मार्केट में प्राइस एक्शन क्या होता है, ठीक है। और साथ में टेक्निकल तो आप ऐड किया करो, साथ में फंडामेंटल एनालिसिस भी ऐड किया करो, ठीक है। बहुत लोगों को बेसिक नहीं पता है फंडामेंटल का, ठीक है। बेसिक मतलब एक पैरामीटर होता है शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो डेफिनेटली आप एक बार उसको देख लो। पता नहीं लोग क्या क्या कमेंट करते रहते हैं नीचे, तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप ऐसा काम मत किया करो, ठीक है। आप खुद की रिसर्च ऐड किया करो, राइट। और एक छोटा सा अपडेट भी देना आपको, जैसा आपको पता है कल संडे आने वाला है। अगर आप चाहते हो कि आपके लिए मैं वीडियोस बनाऊं, ठीक है, एक प्राइवेट वीडियो सेशन होगा कल संडे को, डेफिनेटली अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो इस वीडियो को और दूसरे वीडियो जो आज अपलोड होंगे सबको फेसबुक में शेयर करो। और शेयर करने के बाद हमारा इंस्टाग्राम चैनल है we are stocks करके, वहाँ पर हमें मैसेज कर देना, हाई करके स्क्रीनशॉट टैग कर देना। डेफिनेटली फिर आपको मैं जो हमारा प्राइवेट रिकॉर्डेड क्लास का लिंक होगा वो आपको कल मॉर्निंग में दस बारह बजे के आसपास दे दूँगा। तो हम बात करते हैं vikas multicorp के ऊपर। तो दोस्तों मैंने क्या लिखा, मौका का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि स्टॉक को बाय करना है। दोस्तों देखिए, मैं यहाँ पर आज ना बोल्ड आप बोल सकते हो कि बड़े बड़े वादे और और बड़े बड़े वो नहीं करने आ रहा हूँ कि ये ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, क्योंकि मैं बहुत सिंपल रखना चाहता हूँ, ठीक है। कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट नहीं करनी है कि भैया लोग फालतू के फिर नीचे कॉमेंट करते हैं, ठीक है। तो मैं सिंपल रखूँगा, मैं अपनी एनालिसिस शेयर कर देता हूँ कि स्टॉक में क्या चल रहा है, latest price action, latest chart view और लेटेस्ट न्यूज़। उसके बेसिस में आप खुद डिसाइड करना वीडियो के अंत में कि आपको क्या करना है। तो डेफिनेटली वीडियो अंत तक देख के जाना, कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा और कुछ ना कुछ जानने को भी मिलेगा कि स्टॉक मार्केट में बेसिकली होता कैसा है, कैसे कामकाज होता है। तो स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। लाइक पक्का कर देना भाई, लाइक भी नहीं करते तुम लोग तो यार। तो आप देख सकते हो ये मेरा पुराना वीडियो था vikas multicorp, बहुत अच्छा प्यार मिला था उसमें गालियों के माध्यम से, ठीक है, स्वाद आया, ठीक है, बहुत लोग स्वाद भी लेते हैं गाली दे के। चलिए ठीक है, हम भी थोड़ा बता देते हैं आपको क्या हुआ। दोस्तों देखिए, ये महापुरुष पता नहीं कौन महापुरुष है, इन्होंने लिखा कि आठ नौ जाएगा, ठीक है, आठ नौ रुपये जब तक जाएगा शेयर होल्डिंग पैटर्न, अब तो पक्का आठ नौ रुपये जाएगा। दोस्तों प्लीज़ ऐसे कमेंट को ध्यानपूर्वक पढ़ा करो, रीड किया करो, ठीक है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं और ब्लाइंडली उस पर ट्रस्ट मत किया करो, इवन मेरे पे भी ब्लाइंडली ट्रस्ट मत किया करो, ठीक है। आप प्राइस एक्शन को देखो और साथ में फंडामेंटल एनालिसिस को ऐड करो, ठीक है। अगर ये व्यक्ति बोल रहा आठ नौ जाएगा तो उसका मतलब नहीं आठ नौ जाएगा, ठीक है। इस जो व्यक्ति ने को यहाँ पर जो कमेंट किया है, ज़्यादातर जो लोग होते हैं ना सिर्फ टाइटल पढ़ते हैं और कमेंट पेल देते हैं, बस पूरा वीडियो भी नहीं देखते। तो ऐसा मत किया करो, आप पूरा वीडियो देखने के बाद कमेंट किया करो, ठीक है। अगर कोई गलती हो तो हम भी एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ गलती हुई है, लेकिन अगर जो कोई गलती नहीं है तो हम भी उसको एक्सपेक्ट एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं कमेंट, तो अब देखो है ये प्राइस एक्शन देखना, आपको प्राइस एक्शन दिखाता हूँ। कमेंट तो देख लिया आपने, प्राइस एक्शन देखो।
दोस्तों आप देख सकते हो vikas multicorp का मैंने चार्ट खोला गूगल में, अभी आप प्राइस चला तीन रुपये पाँच पैसे, ठीक है। और स्टॉक ने अगर आप चेक करोगे, मैं आपको दिखा देता हूँ पाँच डे का चार्ट। दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक ने तीन रुपये पैंतीस पैसे का हाई लगाया, तीन रुपये पैंतीस पैसे का हाई लगाया है, राइट। आप देखो तीन रुपये पैंतीस से स्टॉक आपका ऑलमोस्ट तीन रुपये पाँच पैसे आ गया। और जैसे मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में अपने कि भाई ये स्टॉक ऊपर जाएगा और ऊपर जाने के बाद ये रजिस्ट्रेशन लेगा, नीचे गिर जाएगा। आपको मैंने यही बोला था, अगर आपको याद नहीं है, अगर आपको याद नहीं आता तो पुरानी क्लिप जो मैंने आपको दिखाया था उसको आप चला के देख लेना। चाहो तो मैं आज चला के दिखा सकता हूँ, ठीक है, लेकिन मैं इसको चलाना नहीं चाहता हूँ, आप खुद जाके चेक करो, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब इसमें लेटेस्ट प्राइस एक्शन क्या हुआ आप चार्ट में देखो। अब आप देख सकते हो ये चार्ट खोल रखा है मैंने और आपको मैंने बहुत क्लियर कहा था यहाँ पर, आप देखिए जब ये यहाँ ट्रेड कर रहा था मैंने बहुत क्लियर कहा था ये स्टॉक ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद नीचे रजिस्ट्रेशन लेके नीचे गिर जाएगा। और दोस्तों बिल्कुल वैसा ही हुआ, ये स्टॉक ने सेम रजिस्ट्रेशन लिया जैसे मैंने आपको बतलाया था। ये आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन एरिया पूरा ये था, पूरा ये रजिस्ट्रेशन एरिया था, सेम रजिस्ट्रेशन एरिया क्रिएट किया इसने परसों और तीन रुपये पैंतीस पैसे, तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास और नीचे गिर गया। जैसे आपको मैंने बताया था पुराने वीडियो मैंने क्या बोला था, दो रुपये अस्सी पैसे नब्बे पैसे में आप, आप स्टॉक को आप देख सकते हो, ठीक है। वहाँ से बाउंस बैक करने के बाद ये डेफिनेटली ऊपर जाएगा और नीचे गिर जाएगा। इसका रीज़न दोस्तों क्या था, इसके दोस्तों दो रीज़न थे। एक था टेक्निकल एनालिसिस, प्राइस एक्शन हमें कह रहा था ये ऊपर जाने का नीचे गिरेगा, और दूसरा दोस्तों ये था फंडामेंटल एनालिसिस। फंडामेंटल मतलब इसके मालिक प्रमोटर्स लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं, ठीक है। जिस व्यक्ति ने अभी कमेंट किया था ना, उसने बिना देखे, सिर्फ पैटर्न बिना देखे कमेंट कर दिया कि ये नौ रुपये जाएगा। जब प्रमोटर मालिक अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं लगातार, तो क्यों कोई स्टॉक ऊपर जाने वाला है। मैंने आपको एक बात बोली हमेशा, अगर मालिकों की होल्डिंग कांस्टेंट है, मतलब वो ना तो बेच रहे हैं ना तो बाय कर रहे, कांस्टेंट है, तो डेफिनेटली वो स्टॉक में हम देख सकते हैं। लेकिन भाई जब कोई मालिक लगातार अपनी होल्डिंग छः और नौ महीने से बेच रहा है ना, तो डेफिनेटली भैया समझ जाओ उसमें बहुत बड़ा गेम चलने वाला है और आपको फंसाने वाले हैं, ठीक है। ये मैंने बहुत पहले तीन से छः महीने पहले पुराने वीडियो में बोला था कि आपको vikas multicorp में फंसाया जाएगा, और वही हुआ। साढ़े छः रुपये सात रुपये के लेवल से लगातार आपको अपडेट कर रहा हूँ, बाय नहीं करना, बाय नहीं करना, आपको फंसाया जाएगा। बीच में एक बाय आया था, आपको अपडेट दिया था, ठीक है, और उसमें आराम से भाई देखो अगर सच बताया जाए तो उसमें हमारा अभी तक स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ था, ठीक है, और हमें आप बोल सकते हो छोटा मोटा लॉस भी हुआ था, ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं था, उसमें एक स्विंग ट्रेडिंग थी, ठीक है, उसमें हमने एग्जिट कर लिया था। बाकी अगर बात करते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए vikas multicorp, तो भाई मैं बोलूँगा vikas multicorp long term investment के लिए इतना अच्छा स्टॉक नहीं है, ठीक है। डेफिनेटली आपको स्टॉक से एग्जिट करना चाहिए। भाई ये मेरी खुद का व्यू है, आप प्लीज़ अपनी एडवाइस और मेरी रिसर्च अपने भाइयों से बहनों से जिससे पूछना पूछ लेना, ठीक है। आपको मैंने प्राइस एक्शन समझा दिया, देख लो चार्ट में बिल्कुल प्राइस एक्शन बन रहा है। अगर इस कैंडल का वॉल्यूम देखोगे ना भैया हिल जाओगे, नौ मिलियन का वॉल्यूम आता है, नौ मिलियन का। दोस्तों देखिए इसका लो भी ब्रेक हो चुका है, तो आप खुद बताओ अब क्या होने वाला है। डेफिनेटली दोस्तों ये जैसे लो ब्रेक होगा इसका ये दो रुपये अस्सी पैसे के आसपास का लो निकल के आता है। जैसे ही लो ब्रेक होगा डेफिनेटली आपको एक रुपये तक के टारगेट vikas multicorp में शेयर में देखने को मिल सकते हैं। मेरा मानना है कि vikas multicorp एक रुपये का टारगेट दिखाएगा। मैं गलत भी हो सकता हूँ, ठीक है, और मैं सही भी हो सकता हूँ। तो भाई ब्लाइंडली फॉलो मत करना, मैं आपको कुछ फैक्ट दिखा रहा हूँ। पहला हो गया प्राइस एक्शन और दूसरा दिखाता हूँ उसकी है फंडामेंटल एनालिसिस, जिसके बेसिस में मैं कह रहा हूँ कि एक रुपये जाएगा, ठीक है। प्राइस एक्शन तो आपको दिख गया, लगातार स्टॉक नीचे जा रहा है। अब देखो इसका फंडामेंटल एनालिसिस, ठीक है, जो एक पैरामीटर होता है किसी स्टॉक को सिलेक्ट करने का कि हमें स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है या नहीं करना, सिर्फ वो एक पैरामीटर अप्लाई कर लो आ, किसी स्टॉक में, डेफिनेटली पैसा बनेगा। अदरवाइज कुछ मत करो, कंपनी के प्रॉफिट मत देखो, कंपनी का पी रेशियो मत देखो, कंपनी की मार्केट कैप मत देखो, कंपनी का अलाना देखो, फलाना देखो, सब छोड़ दो, अर्निंग पर शेयर भी छोड़ दो, कंपनी के प्रोमो वो भी छोड़ दो कि कंपनी में कितना डेट है ये भी छोड़ दो, बस ये चीज़ देख लो कंपनी में और आपका पैसा डेफिनेटली बनेगा। और आपने ये चीज़, ये पैरामीटर को फॉलो कर लिया जिस पैरामीटर की मैं बात कर रहा हूँ, तो देखो पैरामीटर क्या है। आप देख सकते हो स्क्रीन में vikas multicorp आपको शेयर का नाम दिख रहा होगा, मैंने क्या लिखा हुआ है, शेयर होल्डिंग पैटर्न। दोस्तों ये पैरामीटर इतना ज़बरदस्त पैरामीटर है ना, जो स्टॉक की पूरी कुंडली जन्म पत्री निकाल के आपके सामने रख देता है, चिट्ठा रख देता है कि स्टॉक मार्केट में पर्टिकुलर स्टॉक में क्या चल रहा है। आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि इसको यूज़ कैसे किया जाता है इस हथियार को, ठीक है, शेयर होल्डिंग पैटर्न के हथियार को, ठीक है। और मेरा जो तरीका यूज़ करने का देखो बहुत सिंपल है बॉस। अगर मालिक लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं और स्टॉक का प्राइस ऊपर जा रहा है, ठीक है, उस स्टॉक का प्राइस ऊपर जा रहा है और मालिक लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं, तो समझ जाओ वो एक साइन है साला पक्का, बहुत जल्द मालिक उस स्टॉक से कल्टी मारने वाले और लोगों को फंसाने वाले। और दोस्तों इस स्टॉक में यही हुआ, स्टॉक बाईस रुपये तेईस रुपये तक गया ट्रैवल करके, और जैसे जैसे स्टॉक नीचे गिरा नीचे गिरने लग गया, स्टॉक के मालिक प्रमोटर लगातार अपनी होल्डिंग बेचने लगे थे। क्यों बेच रहे थे आप खुद देखो, ये यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक था गेम इसका, जून जून दो हज़ार उन्नीस तक उनसठ परसेंट के आसपास होल्डिंग थी और मार्च दो हज़ार बीस तक गेम बहुत बढ़िया था, जून तक स्टॉक बहुत बढ़िया था और सितंबर तक भी स्टॉक ठीक था, मात्र दो परसेंट की होल्डिंग बेची थी। लेकिन साला आप देखो दिसंबर दो हज़ार बीस आते आते मालिकों ने अपनी होल्डिंग ऑलमोस्ट बीस परसेंट तक कम कर दी। इसको बोलते गेम, बीस परसेंट। ये जो दिसंबर बीस दो हज़ार बीस आ गया था, इसमें ऑलमोस्ट मालिकों ने बीस परसेंट की होल्डिंग कम कर दी, तिरपन परसेंट से तैंतीस परसेंट रह गई। यहाँ बढ़ाई नहीं है, यहाँ पर घटाई गई है होल्डिंग मालिकों ने, ठीक है। और दोस्तों सबसे बड़ा गेम तो मालिकों ने अब मालिकों ने अब खेला, दिसंबर में ये होल्डिंग थी और मार्च दो हज़ार इक्कीस की एंड एंड आते आते मार्च जो प्रमोटर की होल्डिंग है बीस परसेंट रह गई। ये मेरा डेटा नहीं है, आप जाके bse में क्रॉस चेक कर सकते हो, ठीक है, nse में क्रॉस चेक कर क्रॉस चेक कर सकते हो, आपको डेटा मिल जाएगा। ये डेटा मैंने अपने घर से नहीं बनाया है, ये आपके bse की वेबसाइट में जाओ, vikas multicorp share सर्च मारना, आपको लास्ट में जाना शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको दिख जाएगा यही डेटा सेम, ठीक है। ऑलमोस्ट बीस परसेंट के आसपास की होल्डिंग रह गई, जो पहले तिरपन परसेंट पचपन परसेंट के आसपास थी। तो आप बोल सकते हो ऑलमोस्ट जो प्रमोटर की होल्डिंग है सेवेंटी टू एट्टी परसेंट कम हो गई। तो भाई जब सेवेंटी टू एट्टी परसेंट का माल प्रमोटर्स ने पब्लिक को चेप दिया तो वो स्टॉक का क्या वैल्यू रह जाती है। I know बहुत सारे स्टॉक मार्केट में एक्सेप्शनल है भाई, सौ में से एक दो स्टॉक ऊपर भाग जाते हैं, लेकिन भाई हर स्टॉक नहीं भागता, हर स्टॉक सुबेक्स नहीं होता है, ठीक है। हर स्टॉक सुबेक्स नहीं होता है, बात को समझो। तो यहाँ पर मतलब मालिक लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं और आपको फंसाया जा रहा है। तो फंडामेंटल हमें प्योर साइन दे रहा है, स्टॉक नीचे गिरेगा, टेक्निकल भी मैंने आपको बतला दिया है। और दोस्तों साथ में और देखो, और मजे वाला गेम देखो, मैंने आपको जैसे लास्ट वीडियो में बताया था, बार बार बोलता हूँ, एफ I I ने इस स्टॉक में बाय कर दी, लोग बहुत खुश हो गए थे, भैया एफ I I ने इन्वेस्टमेंट कर दी, अब तो स्टॉक सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये जाएगा। बात को समझो, मैंने उस समय बोला था ये एफ I I और आपके बीच, प्रमोटर के बीच में एक हैंडशेक हुआ है। हैंडशेक मतलब साझेदारी की गई है। डेफिनेटली फ्यूचर में कुछ घटे, ऐसा घटेगा जिसकी अगर आप देख लोगे ना आपकी आंखें भी फटी फटी रह जाएगी। और वो क्या था आप देखो, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ प्रमोटर्स, I mean ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ देखो, यहाँ पर आपको दिख रहा है ये एफ I I दिख रहा है आपको, एफ I I दिख रहा है ना भाई। अब देखो यहाँ पर एफ I I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, ये पाँच परसेंट थी, ठीक है, और ये तेरह परसेंट हो गई, जो इसी वजह से स्टॉक लगातार आपको लग रहा था कि इस पर जाएगा, बहुत लोग खुश हो रहे थे कि भैया पाँच से तेरह परसेंट हो गया, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पर देखो मार्च में इन्होंने क्या गेम खेला है, तेरह परसेंट है यहाँ पर, मार्च में देखो क्या गेम खेला है, कितने परसेंट की होल्डिंग है एफ I I की, अब खुद देखो, अब दिख रहा है आपको जीरो पॉइंट जीरो टू, एक रुपये का पैसा नहीं लगा रखा एफ I I ने, अब पूरा का पूरा पैसा निकाल के किसको चेप दिया, पब्लिक को चेप दिया। देखो पब्लिक की होल्डिंग कितनी हो गई, ये पब्लिक है सेवेंटी नाइन परसेंट जो आपको दिख रहा है ना, ये पब्लिक की होल्डिंग है, सेवेंटी नाइन परसेंट जो होल्डिंग दिख रही है पब्लिक की होल्डिंग है। पब्लिक का पहले कितना पैसा था देखो आप खुद ही, पहले पब्लिक का जो होल्डिंग थी मात्र छत्तीस परसेंट थी और आज की डेट में देखो कितना हो गया, सेवेंटी नाइन परसेंट हो गई, सेवेंटी नाइन परसेंट हो गई, ठीक है, सेवेंटी नाइन। तो भाई ये जो सिंपल सा पैरामीटर है शेयर होल्डिंग पैटर्न का, इसको अप्लाई कर लो किसी भी स्टॉक के चार्ट में या किसी स्टॉक के फंडामेंटल एनालिसिस में, डेफिनेटली हेल्प करेगा, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूँ थोड़ा ये जो बेसिक सा शेयर होल्डिंग पैटर्न का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसको अपने हर स्टॉक में अप्लाई करके देखो, डेफिनेटली पैसा बनेगा अगर आप सच में जेन्युइनली अप्लाई करोगे, ठीक है। अगर जो बंदा फालतू के कमेंट करके ऐसे करेगा, ठीक है, आंखें बंद करके वीडियो को बिना बिना देखे समझे कमेंट करेगा, तो डेफिनेटली भाई उसका हाल यही होने वाला है, अंत में वो यही बोलने वाला है स्टॉक मार्केट गैम्बल है, स्टॉक मार्केट ने मेरा सब कुछ लुटा दिया, और ये होने वाला है यार, ठीक है, होता ही है, क्योंकि आपको समझ आता है नहीं, आप उसी स्टॉक के पीछे भागते हो जो ऊपर जाने में लगा रहता है। नहीं, मैंने आपको क्या बोला, पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट तब करनी है जब वो आपको सस्ते में मिल रहा हो। ये स्टॉक आपको दो रुपये में पहले बहुत सस्ते में मिल रहा था, दो से बीस रुपये ट्रैवल गया था, भैया दो से बीस हो गया। अब स्टॉक को चेंज नहीं करना है, स्टॉक से एग्जिट करना है, सपोर्ट के आसपास बाय करना है, थोड़ा दस पंद्रह परसेंट प्रॉफिट करो और एग्जिट मारो, कल्टी मारो, जैसे मालिक मारते हैं, प्रमोटर्स मारते हैं। आपके सामने प्रमोटर्स ने अपना पूरा का पूरा माल पब्लिक को बेच दिया। इसी वजह से मैं आपको लगातार छः महीने से इस स्टॉक के बारे में अपडेट करने में लगा था vikas multicorp share में। भाई स्टॉक में इन्वेस्टमेंट मत करना, लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक अच्छा नहीं है। और जब ये स्टॉक एक रुपये आ जाएगा ना, तब आप बोलोगे सर आपने उस समय बोला था और आप मैंने हमने आपकी सुनी नहीं, ठीक है। तो भाई आप सभी दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ, आप अगर चाहो तो एग्जिट कर सकते हो, लेकिन अपने अपने दिल से और दिमाग से एक बार पूछना कि क्या मुझे एग्जिट करना चाहिए। अगर वो बोलता है हाँ, तो आंखें बंद करके एग्जिट कर दो, फिर एक एक भी दिन रुकना मत और किसी के कहने पर भी कुछ मत करना, आंखें बंद करके क्लिक कर दो, सेल कर दो, ठीक है। बाकी भाई खुद की रिसर्च ऐड कर लेना। इस वीडियो को यहाँ समाप्त कर दो, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया। अगर आपने यहाँ तक देखा है, सपोर्ट देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक कर देना, आप कर ही देते हो, और शेयर कर देना, ठीक है। आप नीचे कमेंट कर सकते हो, जो भी आपके कमेंट है, अगर आपके कोई भी स्टॉक के ऊपर रिव्यू चाहिए आपको तो नीचे कमेंट कर दो, डेफिनेटली अच्छा लगेगा स्टॉक तो उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा। बाकी चलो बाय बाय।